अधो कैसे वह आप सब आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं आप सभी किनीटू की लजज रिसिपि में स्वारत है दोस्तों आज हम बनाएंगे शेम का सबजी वह भी गार्डन से तोड़ के तो आप लोग देखें कि मैं शेम का सबजी कैसे बनाओंगी और गार्डन से त तो वो भी मैं आपको देखा हूंगे तो चलिए मैं आप पहले स्विम प्रोड लेती है कि अब प्रोड प्रोड बुद आर गो लेती है आपको लेती है ओब भी मैं आपको चार भाह्डेश्ट मैं आपको अंपको राह्डेश्ट है I got a switch in my head I go from living to dead You got me seeing all red Now I'm becoming a threat I fucking hurt what you said I make you have some regrets And no I never forget So now you have a few debts अवदται है जिएताइ कि अधिस ख्याओी कि ए टू आप नग्यों फैंड लिम कि एंगे कि इड स्क्राइब ऒब कि ए इंग जाओ से जाहीं फिर्डेंट दिर्डिक इंग इव NOR्ट की एंगे इंगे हम कि आप एंगे संवंगी और एंगे संप्गान剉 लेगी उंग जाही संगड ट्राइब आव्यो जिस वननननननननननननननननफ जरत प्रोहाँ कर दो कर दो दो जो हुआ है कर दो कर दो आज हम बनाएंगे सेम का सबजी जो अभी अभी मैं गार्डेन से तोड़के लाएं हूं आप लोग देखे ही होंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सबजी बनाओंगी सर्सों डालके और यह दो कलर का सिमेक वाइट है और एक हडा है तो सबसे पहले मैं सेम को बना लेती है तो आप इस तरीके से चाको से काट लेजिए और शारा रेसा आप निकाल लेजी इस तरीके से आपको काटना है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सबजी बनाओंगी तो आप लोग वीडियो कंटिनी देख देखिएगा तो मैं सारा बनाकर आपको दिखाती हूं यहां पर देखिए दोस्तों मैं सेम को बना ली हूं और यहां पर मैं सिर्फ सेम बना रही हूं आलू मैं बिल्कुल एड नहीं करूंगी यह गार्डन का तजा तजा सेम है आप आलू यहां पर डाल सकते हैं क्योंकि सेम आलू ही बनता है लेकिन मैं आज सिर्फ सेम का सबजी बना एक समाच अब सारे को चटकने दे उसके वाद यहाँ पे मैं डाल दोंगी प्याज तो दौप प्याज को मैं काट ली थी तो प्याज को डाल दी ची उसके वाद प्याज को है ना थोरा सा गॉल्डन कलर तक होने दे और यहाँ पर मैं माशाला पीसी हूँ तो दोस्तों मैं माशाला में सर्सों लहसन अद्रक और हरी मिर्च पीसी हूँ आप जब भी सेम का सब्जी बनाएंगे ना तो सर्सों आप जरूर डालेगा बहुत ही ज्यादा टेश्टी लगती है कुन-कुन सर्सों डालके बनाते कमेंट में और यहाँ पर देखिये प्याज है न यहन答 हो गया तो यहाँ पर मैं डाल देती हूं मशाला क जो मैं पी सी 10 टेमी करा केये करें П्लादिग यश्माष पाeurस भ्रकेल्डीई हैसाथ क्लिच पाम्रख फार्श हीchnरता लाल मीर्च पोरडर कि 반ाधस का कूं आप साड़ कुन मिल करएं टाकि टमाटर है थोड़ा ऊपट होझे उसके बार फंच मिनलत मैं इन धळकर मश्राब कर तो यहां पर कब कर देते हूं और फैन फाशा सब्रेफी टाकि मंड़ बूनद कर देती です तो सेम आप ऐसे भी बना सकते हैं मेरे तरीके से बहुत टेश्टी लगेगी और यहां पर मैं सबसे पहले नमक डाल देती हूं और एक जैसे आप यास सब फ्राय किये ना फिर उसमें सेम आलू भी डाल के बना सकते हैं लेकिन आप जब मशाला भूंच के सेम बनाएं ना तक यह सेम देखिए सौप्ट हो गया ढ़कने के वाल नमक डाल दीती ना तो देखिए सौप्ट हो गया आप इनको मैं फिर से पांच मिनद धक करहां गी यह पांच मिनद फैनली हो गया तो सब्ची बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गया ज्यादा भी कूप नहीं की जिए करने तो साड़ा से मैंना तूट जाएगा इसलिए ज्यादा भी कुक नहीं कीजिएगा आप यहां पर मैं पानी डाल देती हूं पानी भी ज्यादा नहीं डालेगा बस थोड़ा बहुत पानी डालना है फिर इनको मैं सुखा दूँगी यानि पानी को एना फिर सुखा कर दूँगी मतलब ठीक रखूंगी और यहां पर मैं डाल देती हूं धनिया का पत्ता और अच्छा टेस्ट आने के लिए अब इनको मैं ढखकर पानी को एना थोड़ा सा सुखा दूँगी यहां पर देखी यह सबजी बनकर बिल्कुल डेडी हो गई है दोस्तों मैं बिल्कुल पानी नहीं रखी हूं पानी को मैं सुखा दी थी तो अब यहां पर मैं एक प्लेट में सर्व कर लेती हूं थी यह सेम का सबजी बनकर बिल्कुल डेडी हो गई है दोस्तों तो देखी कुछ नहीं है और घर का यह सेम है और बहुत ही जादा टेस्टी लगती है बिना खाद पानी पानी डाली थी खाद नहीं तो सेम का सबजी बनकर डेडी हो गए यह तो कैसी लगी आपको सेम का सबजी हो भी गार्डन से थोड़ कर अगर अच्छी लगी तो आप एक बार है ना मेरे तरीके से जरूर बनाईएगा अगर आपको आलू पसंद है तो आप आलू जरूर डालिएगा ठीक है मैं स्कीप कर दीओ आलू को क्यूंकि मैं सिर्फ सेम का सबजी बनाईएगा अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक से कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे तरीके से सेम का सबजी जैसे मैं बनाईएगा वैसे आप जरूर बना तक की लिए बाइ बाइ